हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9th Maths 2 Geometry का एक नया फ्रेश चैप्टर जिसका नाम है Quadrilaterals. Quadrilaterals एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड बहुत ही ज़्यादा ईजी चैप्टर है। एट्थ स्टैंडर्ड में जो हमने प्रॉपर्टीज यूज की थी वो यहाँ पे बहुत काम आने वाली है। तो हम लोग आराम से रिविजन करेंगे, हर एक क्वेश्चन देखेंगे, कौन सी प्रॉपर्टीज यूज हो रही है वो चेक करेंगे एंड then question solve करेंगे। शुरू करते हैं। एट्थ में मैंने आप लोगों को एट्थ Mathacks करके एक पीडीएफ दिया था। वो पीडीएफ में मैंने पूरा एट्थ स्टैंडर्ड का फर्स्ट पार्ट समराइज किया था, ठीक है। तो उसमें मैंने हर एक क्वाड्रिलेटरल का प्रॉपर्टी एक जगह पे लिस्ट किया हुआ है। वहां पे देखो Parallelogram दिया है, यहाँ पे Parallelogram के जो प्रॉपर्टीज है वो यहाँ पे देख लो। Diagonals bisect each other, bisect मतलब दो इक्वल टुकड़े, तो ये डायगोनल और ये डायगोनल एक दूसरे के दो इक्वल टुकड़े करेंगे। कहाँ पे मिल रहे हैं ये लोग? यहाँ पे मिल रहे हैं ना ये दोनों डायगोनल। तो यहाँ पे ये वाला टुकड़ा और ये वाला टुकड़ा इक्वल हो जाएगा, ये एंड ये भी इक्वल हो जाएगा। आप ऐसा बोल सकते हैं ना, अगर ये दो इक्वल टुकड़े हैं तो ये पूरे लाइन का ये आधा टुकड़ा होगा इतना सा, और ये भी आधा टुकड़ा होगा, आधा आधा मिलके पूरा टुकड़ा बन जाएगा ना। अपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल एक दूसरे के सामने। अब ये डायगोनल का लाइन मत देखना, ठीक है। ये पूरा एंगल इक्वल टू ये एंगल एंड ये इसके ऑपोजिट ये है, ये वाला एंगल, दोनों कॉन्ग्रुएंट होंगे, ठीक है। अपोजिट sides आर कॉन्ग्रुएंट, ये तो हमको पता ही है Parallelogram में, ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल, ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल, चारों इक्वल होंगे क्या? नहीं, Parallelogram में जरूरी नहीं है कि चारों इक्वल हो, ये ऑपोजिट वाले एक दूसरे को तो इक्वल होते ही है। अपोजिट sides आर पैरेलल, ये तो Parallelogram की डेफिनेशन है कि ये वाली साइड और ये वाली साइड पैरेलल, कितना भी आगे लेके जाओ कभी नहीं मिलेंगे। ये वाली साइड और ये वाली साइड भी पैरेलल, कभी एक दूसरे से नहीं मिलेंगे। फिर ये जो प्रॉपर्टी है एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री, ये, ये चारों में था इसलिए मैंने एक जगह लिख कर दिया क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और ये Parallelogram के लिए भी ट्रू है। एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री का मतलब आजू बाजू वाले एंगल को ऐड करेंगे तो 180 आना चाहिए। तो इसको और इसको ऐड किया तो 180 आएगा, ये और ये भी बाजू वाले हैं ना, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो भी 180 आएगा। What about this angle and this angle, आजू बाजू वाला एंगल है तो ऐड करके 180 आएगा, ठीक है। अब ऐसा इधर ये वाला एंगल से कंफ्यूज मत होना, ये एंगल है ना, ये छोटे ट्रायंगल का एंगल है, Parallelogram का एंगल तो ये पूरा होता है, ठीक है। आया समझ में? तो ये प्रॉपर्टी याद रखो, एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं, डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं। और इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। वो लिंक डाउनलोड करके ये वाला पेज आप अच्छे से रिवाइज करेंगे तो हर एक क्वाड्रिलेटरल की हर एक प्रॉपर्टी आपके समझ में आ जाएगी। 5.1 में हम लोग सिर्फ ये वाला प्रॉपर्टीज यूज करेंगे, इसलिए इस पे ज्यादा ध्यान देना। चलो शुरू करते हैं।
इसका फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, diagonals of a parallelogram WXYZ intersect each other at point O। एक Parallelogram दिया है, उसके दो डायगोनल्स O पे मिल रहे हैं, वो भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये Parallelogram बना लिया मैंने। अभी डायगोनल्स वाला पार्ट है ना, पहले बनाते नहीं है तो कंफ्यूजन होगा। एंगल्स देख लो, if X Y Z equal to 135, X Y Z equal to 135, इसलिए मैंने वाई वाला जो एंगल है देखो ऑब्ट्यूस रखा है। अगर आप ये एक्स लेते और ये वाई लेते तो यहाँ पे अक्यूट एंगल बन जाता ना, और वो 135 लिखते तो कंफ्यूजन हो सकता था। मेजर करके नहीं करना है, लेकिन दिख रहा है ना कि ये ऑब्ट्यूस एंगल है, इसलिए यहाँ पे वाई ले लिया, बिकॉज वाई दिया हुआ है 135। ठीक है, तो आपको ये एंगल पता है कि 135 डिग्रीज है। What is the measure of X W Z? X W Z मतलब देखो ये वाला angle X W Z, X W Z कितना आएगा, ये इसके ऑपोजिट है, देखो opposite angles in parallelogram are congruent. तो अगर ये 135 तो ये वाला एंगल भी कितना आएगा 135। तो यहाँ पे मैं लेबल कर दूंगा 135 डिग्रीज। ओके, तो ये काम हो गया हमारा। YZW, YZW देखो ये वाला एंगल है इधर, तो YZW अगर मुझे निकालना है तो कैसे निकालूंगा, इसके बाजू वाला एंगल मुझे पता है देखो 135, तो अगर इसको और इसको ऐड करूं तो 180 आना चाहिए, एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं ना। तो ये YZW प्लस उसके बाजू वाला कौन है 135 डिग्री, ऐड करके 180 आना चाहिए। तो YZW का वैल्यू क्या आ जाएगा 180 डिग्री माइनस 135 डिग्री, यहाँ पे प्लस है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, 180 माइनस 135 will be 45 degree. तो इसका वैल्यू भी मुझे मिल गया 45 डिग्री। ये मैं ओरली सॉल्व करवा रहा हूँ, बाद में मैं आपको बताऊंगा इसको लिखेंगे कैसे। तो हम लोगों ने ये भी निकाल लिया, देखो YZW 45 डिग्री, तो ये भी काम खत्म। ठीक है, ये समझ में आ गया। अब वो पूछ रहा है if O Y equal to 5 centimetre, ये O क्या है देखो उसने बोला था diagonals of a parallelogram W X Y Z intersect each other at point O। तो अगर मैं डायगोनल बनाऊंगा तो वो लोग O पे मिलेंगे। अब ये एंगल लिखा हुआ बीच में आ रहा है इसलिए मैं एंगल इरेज कर रहा हूं, हमने फाइंड आउट कर लिया है ना ऑलरेडी, तो समझ गया, वो इरेज कर रहा हूं। फिर अभी हम लोग O पे देखते हैं क्या होता है। मैंने फिर से एक नया फिगर बना लिया ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो ये दो डायगोनल एक दूसरे से O पे मिल रहे हैं, वो दिया हुआ है क्वेश्चन में। If O Y equal to 5, ये देखो OY ये रहा, वो बोल रहा है अगर OY का मेजरमेंट 5 है, OY मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, इसका मेजरमेंट 5 है, then what is the measure of W Y. W Y ये पूरा है देखो। अब मुझे बताओ अगर ये 5 है तो ये कितना होगा, ये O पे दोनों डायगोनल मिल रहे हैं ना, दोनों डायगोनल Parallelogram में हमेशा एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, दो इक्वल टुकड़े बनते हैं। तो अगर ये 5 का टुकड़ा है तो ऑटोमेटिकली ये भी 5 का ही टुकड़ा होगा। अब ये 5 और ये 5, तो टोटल WY कितना बन गया, लेंथ ऑफ WY आ गया 5 plus 5 which is nothing but 10।
तो खत्म, सब कुछ फाइंड कर लिया। लिखने में टाइम लगेगा लेकिन आपको देख के सोल्यूशन तो एकदम इजीली समझ में आ गया ना। क्या क्या प्रॉपर्टी यूज किया? Opposite angles of parallelogram are congruent, adjacent angles of parallelogram are supplementary, और यहाँ पे हमको पता है कि diagonals of parallelogram bisect each other, तो आ जाएगा ना, दो इक्वल टुकड़े हैं तो अगर ये छोटा टुकड़ा 5 है तो ये दूसरा छोटा टुकड़ा भी 5 होगा, तो हम फाइंड कर सकते हैं 5 प्लस 5, क्योंकि डब्ल्यू वाई पूछा है, डब्ल्यू वाई होगा 5 प्लस 5 विच इज 10। ओके, इजी था ना। चलो अब इसको लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे मैंने पहले गिवन लिख दिया। गिवन क्या है? W Y and X Z diagonals of parallelogram intersect each other at point O। तो यहाँ से डब्ल्यू वाई मैं बना दूंगा और यहाँ से एक्स जेड बना दूंगा, ठीक है। मैं जेड में हमेशा ऐसे एक लाइन डालता हूँ क्योंकि काफी बार ऐसे लिखा तो बच्चों को लगता है 2 लिखा है। जेड को ऐसे लिखेंगे तो टीचर आपके मार्क्स नहीं काटेगी। हो सकता है तो आप लोग भी आदत डाल लो, या तो ध्यान रखो कि ऐसे लिखा है तो 2 में कंफ्यूज मत होना। तो W Y and X Z intersect in point O, जब मैं डायगोनल के लिए सॉल्व करूंगा तो वो बना दूंगा। फिर क्या दिया है? Angle X Y Z is 135 degree. यहाँ देख लो angle X Y Z is 135 degree दिया हुआ है क्वेश्चन में। What is the measure of X W Z and Y Z W, okay. और क्या दिया है? Length O Y equal to 5 centimetre, वो भी लिख दिया है यहाँ पे गिवन में। गिवन मतलब जो आपको दिया हुआ है। पूछा क्या है? लेंथ ऑफ डब्ल्यू वाई, वो भी यहाँ पे लिख लिया कि पूछा है। सोल्यूशन आएगा, in a parallelogram opposite angles are congruent, ये तो हमको पता है। तो अगर XYZ 135 है तो XWZ कितना आएगा? वो भी आएगा 135 डिग्री। तो यहाँ पे लिख दिया therefore XWZ equal to XYZ equal to 135 degree. ये तो हमको ऑलरेडी पता था। तो हमारा एक काम तो हो गया, कौन सा वाला? XWZ का वैल्यू आ गया 135 डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया। अब YZW पे आते हैं। YZW मतलब कहाँ पे है? देखो ये वाला एंगल YZW, ठीक है। अब ये वाला एंगल 135 और ये वाला एंगल नहीं पता, बट ये दोनों आजू बाजू पड़ोसी है ना, तो हमको पता है adjacent angles of parallelogram are supplementary, तो उससे फाइंड आउट करेंगे ना कि 135 plus YZW will give you 180 degree, ठीक है। तो वो कैसे लिख देंगे यहाँ पे? यहाँ पे मैंने ये पूछा था ना XWZ, तो उसका बॉक्स बना दिया। अब adjacent angles of a parallelogram are supplementary, ये हमको पता है। तो XYZ ये वाला एंगल प्लस YZW ये वाला एंगल, क्यों लिया यहाँ पे YZW? Because YZW पूछा है। इन दोनों को ऐड करूंगा तो क्या आएगा 180, ठीक है। अब मुझे XYZ का वैल्यू तो पता है, XYZ क्या है 135 डिग्री। तो नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे, therefore 135 degrees plus measure angle YZW equal to 180 degree. सिर्फ यहाँ पे इसका वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया। अब मुझे इसका वैल्यू चाहिए तो 135 को वहां भेजो, यहाँ पे 135 प्लस है, वहां जाके हो जाएगा माइनस, तो आएगा therefore measure angle YZW is equal to 180 degrees minus 135 degrees. 180 minus 135 क्या आ जाएगा? आ जाएगा 45 डिग्रीज। तो आपको मेजर एंगल YZW मिल गया 45 डिग्रीज। ओके, तो हमारा दो जो वैल्यू था हमने निकाल लिया, एक ये और एक ये। अब आते हैं लेंथ WY पे। तो WY मतलब ये वाला ना, तो डायगोनल बना दूं, तो डायगोनल्स बना दिए यहाँ पे। अब उसने बोला है length of OY equal to 5। देखो ये दोनों O पे मिल रहे हैं एक दूसरे से और OY का लेंथ 5 है। उसने पूछा है WY कितना आएगा, तो अगर OY 5 है तो OW भी 5 आएगा, ऐसे भी लिख सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो ये OY जो है ना ये WY का आधा होगा, ठीक है। वो इक्वेशन से भी आप सॉल्व करके WY का वैल्यू निकाल सकते हो, क्योंकि OY का लेंथ WY का आधा होगा ना, बाइसेक्ट करता है ना। तो कैसे लिखेंगे इसको? ऐसे लिखेंगे, diagonals of a parallelogram bisect each other, therefore length of OY, ये जो लेंथ है OY will be equal to half of ये पूरा WY, क्योंकि इक्वल टुकड़े हैं ना ये और ये, तो दोनों आधे टुकड़े हैं। किसके आधे टुकड़े हैं? ये वाला ये पूरे का आधा टुकड़ा है और ये वाला पार्ट भी ये पूरे का आधा टुकड़ा है। तो ये वाला part OY is equal to आधा टुकड़ा, आधा मतलब हाफ ऑफ WY, ये पूरे डायगोनल का। अब इसमें OY का वैल्यू आपको पता है कि 5 सेंटीमीटर्स है, तो OY के जगह पे 5 सब्सटीट्यूट कर दो, तो क्या मिलेगा? Therefore 5 is equal to 1 upon 2 length of WY। ये 2 यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहां जाके मल्टीप्लाई होगा, तो क्या मिलेगा? Therefore 5 into 2 is equal to 1 multiplied by length of WY। 1 से किसी को भी मल्टीप्लाई करो तो नंबर खुद आता है, तो लेंथ ऑफ WY आएगा वहां पे। 5 टू ज़ार क्या हो जाएगा? 5 टू ज़ार हो जाएगा 10 लेंथ ऑफ WY। तो मैं लिख सकता हूँ therefore length of WY is equal to 10। क्या यूनिट है? OY का जो लेंथ दिया था वो था 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे ये भी आ जाएगा 10 सेंटीमीटर्स। तो उसने देखो तीन चीजें पूछी थी हम लोगों को, एक XWZ वो हमने यहाँ निकाल लिया, फिर YZW वो हमने यहाँ निकाल लिया, और लेंथ ऑफ WY वो हमने यहाँ निकाल लिया। ओके, इजी है ना? तीन प्रॉपर्टीज कौन सी यूज करी हमने यहाँ पे? तीन प्रॉपर्टीज जो हमने यूज करी है, देखो यहाँ पे एक है अपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, ठीक है, फिर क्या है adjacent angles of parallelogram are supplementary, ये दूसरी प्रॉपर्टी, और तीसरी प्रॉपर्टी है diagonals of parallelogram bisect each other. तीन प्रॉपर्टी यूज करके इसको हमने सॉल्व कर लिया। तो ये तीन आपको याद रखनी है, इसलिए तीनों को हाईलाइट कर दिया, ठीक है।
चलो वीडियो पॉज करो, नोटबुक में कॉपी करो। पहला क्वेश्चन है, हो सकता है आपको डिफिकल्ट लगे, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है, बहुत ईजी है। नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, in a parallelogram ABCD if angle A is three x plus twelve degrees, angle B is two x minus thirty two degrees, then find the value of x. ठीक है, ये दोनों यूज करके x निकालना है, and then find the measures of angle C and angle D. Angle C and angle D का मेजरमेंट पूछा है। तो एक सैंपल फिगर बना लेते हैं यहाँ पे। तो अगर फिगर बनाएंगे तो ऐसे आ जाएगा, ABCD एक Parallelogram है जिसमें angle A three x plus twelve degrees है एंड एंगल बी क्या है, two x minus thirty two degrees. अब आपको x निकालना है। देखो ये दोनों एंगल एक दूसरे के आजू बाजू है। अगर दोनों एंगल एक दूसरे के आजू बाजू है तो हम लोग क्या यूज कर सकते हैं कि एडजेसेंट एंगल सप्लीमेंट्री, तो ये दोनों को ऐड करके 180 आएगा, उसको सॉल्व करेंगे तो आपको x का वैल्यू मिल जाएगा, करेक्ट। X का वैल्यू मिल गया, वो यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो a का वैल्यू मिल जाएगा, x का वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे तो b का वैल्यू मिल जाएगा। तो आपको a मिल गया, b मिल गया। C कैसे मिलेगा? A और C एक दूसरे के ऑपोजिट है, तो अगर a का वैल्यू जो भी आया वो सेम वैल्यू C का होगा। वैसे B और D दोनों इक्वल आने चाहिए, Parallelogram में ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, तो जो भी B का वैल्यू आया वो भी D का वैल्यू आ जाएगा। आप सोच रहे होंगे मैं क्यों ओरली हमेशा कराता हूँ। एक्चुअली ज्योमेट्री में क्या होता है ना, ऐसे क्वेश्चन देख के आपको सीधा दिमाग में डर बैठ जाता है कि यार इसको सॉल्व कैसे करेंगे। तो दिमाग में बहुत सारी चीजें पहले से इमेजिन करनी है कि कैसे कैसे इसको आगे स्टेप वाइज सॉल्व करते जाएंगे। ठीक है, तो पहला स्टेप क्या था कि ये दोनों एडजेसेंट एंगल्स हैं, तो हम लोग दोनों को ऐड करेंगे तो हमको 180 आना चाहिए, because adjacent angles of parallelogram are supplementary. चलो इसको सॉल्व करते हैं। ऐसे लिख देंगे इसको। गिवन क्या है, एंगल ए का मेजरमेंट एंड एंगल बी का मेजरमेंट दोनों आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। फाइंड क्या करना है, एक्स फाइंड करना है and measures of angle C and D find करना है। शुरू कैसे करेंगे, adjacent angles of a parallelogram are supplementary, ये हमको पता है। कौन से एडजेसेंट एंगल्स है, देखो ए और बी एक दूसरे के बाजू में है, तो मैं बोल सकता हूं therefore measure of angle A plus measure of angle B is equal to supplementary मतलब 180 degree. Measure of angle A कितना है, ये दिया हुआ देखो three x plus twelve degree, तो यहाँ पे लिख दिया three x plus twelve degrees plus measure angle B कितना है, two x minus thirty two degrees, तो यहाँ पे लिख दिया two x minus thirty two degrees is equal to one eighty degrees. Okay, next step में क्या करो, ये डिग्री के बिना पूरा लिख दो, क्या आ जाएगा आपको, ऐसे आएगा, बीच में प्लस साइन है इसलिए साइन का टेंशन नहीं है, जो साइन है वही रहने वाली है। ठीक है, सब जगह से डिग्री हटा दिया। अब देखो three x plus two x क्या हो जाएगा, three x plus two x हो जाएगा five x, and twelve minus thirty two, twelve minus thirty two हो जाएगा minus twenty is equal to one eighty degree, ऐसे आ जाएगा। अब मुझे x का वैल्यू चाहिए तो फाइव एक्स को यहीं पे रखो, लेकिन माइनस ट्वेंटी को वहाँ भेज दो, तो वहाँ जाके क्या हो जाएगा, वहाँ जाके वो 180 में ऐड हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी। अच्छा डिग्री मत डालो अभी, डिग्री लास्ट में डाल देंगे। 180, ये माइनस ट्वेंटी उधर जाके प्लस ट्वेंटी, तो फाइव एक्स का वैल्यू आपको आ जाएगा five x is equal to one eighty plus twenty हो जाएगा टू हंड्रेड। अब अगर मुझे x का वैल्यू निकालना है तो ये फाइव को यहाँ से भगाना पड़ेगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड, तो मुझे मिलेगा टू हंड्रेड अपॉन फाइव। पता कैसे चलेगा ये कट हो रहा है कि नहीं? दोनों एक टेबल में जाना चाहिए। दिख रहा है कि दोनों फाइव में तो जाएगा ही, ये तो फाइव में जाएगा ही, यहाँ पे लास्ट में जीरो है तो ये भी फाइव में जाएगा। तो क्या मिलता है, फाइव वन जार एंड यहाँ आ जाएगा five four jar twenty, five zero jar zero. तो x का वैल्यू आपको क्या मिल गया, आपको मिल गया therefore x is equal to forty. Okay, ये x का वैल्यू फोर्टी है। आपको क्या निकालना था, पहले आपको x निकालना था, आपने निकाल दिया। अब मेजर एंगल C और मेजर एंगल D पूछा है उसने। ओके, आप पहले A और B निकाल लो, A और B से आपको C और D मिल जाएगा ना, तो पहले मेजर एंगल A निकालते हैं, फिर मेजर एंगल B निकालते हैं। तो A का value three x plus twelve, B का value two x minus thirty two. तो यहाँ पे A का value three x plus twelve, B का value two x minus thirty two. X के जगह पे फोर्टी डालना है, तो यहाँ पे x के जगह पे फोर्टी डाला। अब ये ब्रैकेट में डालना पड़ेगा ना, क्योंकि थ्री एक्स मतलब three multiply by x, bracket नहीं डालोगे तो थ्री फोर्टी ऐसे लिख दोगे, थ्री फोर्टी नंबर जैसा लगेगा। तो यहाँ पे राउंड ब्रैकेट डाला, तो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट कर दिया। Three forty are one twenty plus twelve. अब यहाँ पे एक ही ब्रैकेट की जरूरत है, इसलिए सिर्फ राउंड स्क्वायर भी डाल सकते हो, लेकिन जनरली सबसे लो लेवल का ब्रैकेट राउंड ब्रैकेट होता है। वन ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व कितना होता है, one hundred and thirty two degrees. Okay, आपको चाहिए, कंफ्यूजन नहीं चाहिए, चुपचाप यहाँ पे क्या डाल दो, स्क्वायर ब्रैकेट डाल दो, इसके लिए टीचर रॉन्ग नहीं देगी। ओके, वैसे ही जब मैं एंगल बी का वैल्यू निकालूंगा तो आएगा two x minus thirty two, ये तो दिया हुआ था, एक्स के जगह पे फोर्टी डाला, ठीक है, two forty are eighty, eighty minus thirty two किया तो आ गया फोर्टी एट डिग्री। यहाँ पे भी आपको चाहिए तो ब्रैकेट आप ऐसे ही डाल दो सीधा, ऊपर भी आप चेंज कर सकते हो, तो यहाँ पे ये वाला जो ब्रैकेट दिया है उसके जगह पे भी आपको चाहिए तो आप स्क्वायर ब्रैकेट डाल सकते हो। ओके, अब आपको ए और बी दोनों मिल गया, तो आपको सी और डी भी मिल जाएगा। क्यों? Because opposite angles of a parallelogram are congruent. जो ए का वैल्यू वो सी का वैल्यू होगा, जो बी का वैल्यू है वही डी का वैल्यू होगा। इसके पहले वाले क्वेश्चन में भी यूज किया था ना ये, तो कैसे लिखेंगे ये, ऐसे लिखेंगे, in a parallelogram opposite angles are congruent, therefore measure angle C is equal to measure angle A, C is equal to A and D is equal to B. देखो D is equal to B, A कितना था, A था 132, तो यहाँ पे आ जाएगा equal to 132 degrees, and D के जगह B, B कितना है 48, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा इक्वल टू 48 डिग्रीज। तो हम लोगों ने दोनों एंगल निकाल लिया, C और D, और X पूछा था वो भी निकाल लिया। तो फाइनल आंसर कैसे लिखेंगे इसका, तो ये आ जाएगा इसका final answer. The value of x is 40, यहाँ पे निकाला था, and the measures of angle C and angle D are 132 degree and 48 degree. जिनको कंफ्यूजन है कि x में 40 डिग्रीज क्यों नहीं लिखा, x खुद एक एंगल नहीं है, x एंगल के अंदर एक वेरिएबल है, ठीक है, तो वो एक कांस्टेंट नंबर है, इसलिए उसमें मैंने यहाँ पे डिग्रीज नहीं डाला है। गलती से x इक्वल टू 40 मत लिख देना। लेकिन अगर ऐसा होता कि angle D is equal to x degrees, तो x का वैल्यू लिखते तो हम लोग लिखते x is equal to 40 degrees, ठीक है। लेकिन यहाँ पे x अंदर एक नंबर है, देखो बड़े से एंगल में एक छोटा सा नंबर। डन। तो हम लोगों ने ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। तीन चीजें पूछी थी, x, C, D तीनों निकाल लिया। कौन सी कौन सी प्रॉपर्टी यूज की, यहाँ पे देखो adjacent angles of a parallelogram are supplementary, ये हमने पहले क्वेश्चन में भी यूज किया था। फिर क्या यूज किया, ऑपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, ये भी हमने यूज कर लिया था पहले। तो ये दो प्रॉपर्टी यूज करके हमने ये पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। वीडियो पॉज कर लो और कॉपी कर लो नोटबुक में। मैं इसे हाईलाइट क्यों कर रहा हूँ ये प्रॉपर्टीज, ताकि आपको याद रहे कि सिर्फ दो प्रॉपर्टी पे पूरा क्वेश्चन है, बाकी सिर्फ कैलकुलेशन किया हुआ है। डन। चलो नेक्स्ट करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया है, perimeter of a parallelogram is 150 centimetres. Perimeter मतलब अगर मैं Parallelogram ऐसा बनाऊं तो ये चारों साइड का लेंथ ऐड कर दूंगा ना, तो जो मिलेगा वो Perimeter, मतलब जो बाउंड्री है ना, बाउंड्री उसको ऐड कर देंगे पूरे को तो Perimeter बोलते हैं। One of its sides is greater than the other side. Parallelogram में जरूरी नहीं है कि सब साइड इक्वल हो, तो एक जो साइड है वो दूसरे से थोड़ी बड़ी है, अपोजिट साइड्स तो इक्वल ही होती है, ठीक है, लेकिन ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल नहीं है, ये वाली साइड बड़ी है, ये वाली साइड छोटी है, ऐसे मैं ले रहा हूँ। कितना बड़ी है, one of its side is greater than the other sides by 25 centimetres. ये रिश्ता दिया हुआ है, साइड का लेंथ नहीं दिया, लेकिन ये रिश्ता दे दिया है साइड्स के बीच में और Perimeter दिया है। Find the length of all sides. आपको ये सब यूज करके ऑल sides का लेंथ फाइंड करना है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इसके लिए आपको इक्वेशंस इन वन वेरिएबल जो एट्थ स्टैंडर्ड में हम यूज करते थे ना, कुछ नहीं पता होता तो क्या लेते थे, उसको एक्स ले लेते थे, फिर वो एक्स के लिए हम लोग ये पूरा सॉल्व करते थे और एक्स का वैल्यू निकालते थे, ठीक है। तो हमको यहाँ पे क्या नहीं पता, हमको लेंथ ऑफ ऑल sides नहीं पता, ठीक है। तो एक साइड का लेंथ एक्स ले लेंगे, किसका वो मैं आपको फिगर बना के बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये Parallelogram ले लिया ABCD। यहाँ पे one of its sides is greater than the other side by 25 centimetre. एक साइड छोटा एक साइड बड़ा, तो छोटा साइड देखो ये लिया है मैंने, तो मैं बोलता हूँ चलो यार इसको x ले लेते हैं, ठीक है, इसको x ले लिया। अगर ये x है तो वो क्या बोल रहा है, one of its sides is greater than the other. ये जो दूसरा साइड है ना ये इससे ग्रेटर है, ग्रेटर मतलब बड़ा, तो अगर ये x है तो ये ग्रेटर कितना है, greater than the other side by 25। तो अगर ये x है तो ये जो आएगा वो आएगा x प्लस 25, क्योंकि ये उससे 25 सेंटीमीटर बड़ा है।
ठीक है, तो ये सब हमको लिख के दिखाना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि क्वाड्रिलेटरल का नाम भी नहीं दिया है क्वेश्चन में, वो भी आपने खुद से बनाया है, आपने मतलब मैंने, बट ठीक है चलो आप लोग भी साथ दे रहे हो मेरा वीडियो देख के। तो आएगा let in parallelogram ABCD AD length equal to x centimeter. Okay, तो क्या दिया है क्वेश्चन में? One of its sides is greater than the other side by 25 centimeters. Therefore मैं बोल सकता हूं AB is equal to x plus 25 centimeters. कैसे निकाला ये? देखो ये x है, दूसरा वाला जो साइड है AB वो ये इससे 25 बड़ा है, 25 बड़ा मतलब प्लस 25, किससे? AD से। ठीक है, तो आपको ये दोनों साइड मिल गई। अब opposite sides of parallelogram are congruent, है ना, तो अगर ये x प्लस 25 तो ये भी x प्लस 25, ये वाला साइड, अगर ये x तो ये भी x। ओके, अब उसने बोला है perimeter of the parallelogram is 150 centimetres. तो यहाँ पे ये ए बी और सी डी दोनों x प्लस 25 है तो लिख दिया मैंने, and A D and B C ये x है तो ये भी x है। अब क्वेश्चन में दिया है perimeter of a parallelogram is 150 centimetres, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया perimeter of quadrilateral ABCD, parallelogram है जो, इज 150 सेंटीमीटर्स। Perimeter क्या होता है? हर एक साइड के लेंथ का एडिशन, मतलब A B plus B C plus C D plus D A या ए डी, जो भी बोलते हो उसको। तो क्या आएगा? Therefore A B plus B C plus C D plus A D, क्या आएगा वैल्यू? 150। ओके, देखो यहाँ पे A B B C C D and A D. अभी हमको सबका वैल्यू पता है। ए बी का वैल्यू क्या है? ए बी का वैल्यू है एक्स प्लस 25, तो यहाँ पे लिख दिया therefore x plus 25 plus B C का वैल्यू क्या है? बी सी का वैल्यू है एक्स प्लस सी डी का वैल्यू क्या है? एक्स प्लस 25। फिर ए डी का वैल्यू क्या है? ए डी का वैल्यू है एक्स, तो आ जाएगा plus x equal to 150। Next step में ब्रैकेट खोल दो, ब्रैकेट ऐसे ही खोल दिए, बीच में माइनस साइन है नहीं तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अब देखो यहाँ पे one x plus one x plus one x plus one x, चारों के पास एक्स है तो उसके आगे के नंबर्स ऐड कर सकते हो, one plus one two, two plus one three, three plus one four, लेकिन साथ में क्या था एक्स, तो आएगा फोर एक्स। तो हम लिखेंगे देयरफॉर फोर एक्स, किसको किसको ऐड किया, इसको, इसको, इसको एंड इसको। नेक्स्ट है प्लस, यहाँ देखो twenty five plus twenty five, twenty five plus twenty five हो जाएगा फिफ्टी, इक्वल टू क्या आएगा, इक्वल टू वन फिफ्टी। अब मुझे फोर एक्स का वैल्यू चाहिए तो फोर एक्स को यहीं पे रखा, इक्वल टू वन फिफ्टी, ये प्लस फिफ्टी को उधर भेजो तो क्या बन जाएगा माइनस फिफ्टी, तो वो आ जाएगा minus fifty. Therefore four x is equal to one fifty minus fifty कितना होता है हंड्रेड। अब मुझे x का वैल्यू निकालना है, कैसे निकालेंगे, यहाँ पे फोर मल्टीप्लाई हो रहा है, फोर को भगाएंगे वहाँ पे तो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो आएगा हंड्रेड डिवाइड बाय फोर। अब फोर और हंड्रेड दोनों एक टेबल में जाता है तो हम कट कर सकते हैं, तो आएगा फोर वन ज़ार और यहाँ आ जाएगा फोर टू ज़ार एट, रिमाइंडर टू आएगा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव अपॉन वन क्या होता है ट्वेंटी फाइव, तो मैं बोल सकता हूँ therefore x is equal to twenty five. ऐसे हमने निकाल लिया x का वैल्यू। पूछा क्या है उसने, उसने पूछा है find the length of all sides. यहाँ पे हमको देखो पता है A B equal to C D is x plus twenty five, x के जगह पे ट्वेंटी फाइव डाल देंगे तो ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव आ जाएगा fifty, and A D equal to B C, दोनों एक्स है तो आपको उसका लेंथ आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो क्या आ जाएगा length of sides twenty five, twenty five, fifty, fifty. तो कैसे लिखेंगे इसको, तो ये x का वैल्यू यूज किया और A B equal to C D, x plus twenty five, x के जगह पे क्या डाल दिया ट्वेंटी फाइव, तो आ जाएगा twenty five plus twenty five which is fifty centimetres. And A D equal to B C equal to x था, तो A D equal to B C equal to x centimetres, x कितना है ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे एक्स के जगह पे ट्वेंटी फाइव डाल दिया। तो length of sides of the parallelogram are क्या है चारों साइड, देखो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, फिफ्टी, ये भी ट्वेंटी फाइव, ये भी फिफ्टी। ओके, तो इसका गिवन फाइंड लिख दिया। गिवन क्या है, Perimeter दिया हुआ है and one side is greater than the other by twenty five centimetre. Find क्या करना है, लेंथ ऑफ ऑल sides. तो ऐसे आ जाएगा इसका पूरा सोल्यूशन। क्या क्या प्रॉपर्टी यूज किया है इसमें हम लोगों ने, इसमें बहुत ही सिंपल प्रॉपर्टी यूज किया, opposite sides of a parallelogram are congruent. और कुछ यूज किया है क्या, Perimeter का फॉर्मूला तो स्टैंडर्ड है, Perimeter मतलब सब साइड्स के लेंथ का सम कर दिया, बाकी और कोई प्रॉपर्टी इसमें यूज नहीं किया है। ठीक है, तो एक प्रॉपर्टी के ऊपर ये पूरा क्वेश्चन किया है। ये बीच में लाइन डाला है अलग अलग पार्ट्स के लिए, नंबर देता तो आप कंफ्यूज होते, इसलिए मैंने लाइन बना दिया। ठीक है, इजी। वीडियो पॉज करो, कर लो नोटबुक में कॉपी जल्दी से। तो बच्चों आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। आज मैंने आपको Practice Set 5.1 का क्वेश्चन नंबर 1 कराया, 2 कराया एंड 3 कराया। बहुत ही इजी था, हर एक प्रॉपर्टी हमने देखा Parallelogram का कैसे यूज करना है और वो यूज करके जो क्वेश्चंस पूछे हैं उसका आंसर दिया। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी Quadrilaterals इजी लगे। चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, अगर नहीं किया है तो कर दीजिए सब्सक्राइब। हम लोग Geometry के हर एक चैप्टर के हर एक प्रैक्टिस सेट का हर एक क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं इसका लेक्चर 2 अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.